जब हमें अनइंटेंशनल इंजरीज से बचना है तो we need to follow risk management and preventive measures. The term unintentional injury has replaced accidents. पहले एक्सीडेंट कहा करते थे, अब हम इसको अनइंटेंशनली इंजरी कहते हैं। Prevention of unintentional injury requires continuous awareness and implementation of risk management measures. और ये Risk Management मेजर्स कौन कर रहा है? हमारे स्कूलों के असातिज़ा कर रहे हैं, हमारे वालिदैन कर रहे हैं और हमारे बच्चों के केयर गिवर्स कर रहे हैं। क्योंकि देखिए, अगर हमने शुरू में ही Risk Management मेजर्स जो है वो नहीं अपना ली तो कोई भी नुकसान होता है तो फौरी तौर के ऊपर हम कुछ भी नहीं कर सकते और बच्चे का नुकसान पहले से कहीं ज़्यादा हो जाएगा। तो देखिए, हमने जैसे अर्ज़ किया कि हम आ, बहुत से ऐसे फैक्टर्स हैं जैसे मोटर व्हीकल्स है, ड्राउनिंग है, बर्न्स है, सफोकेशन है, फॉल है, पॉइजनिंग है, ये वो सारे फैक्टर हैं जो किसी भी बच्चे के साथ कभी भी हो सकते हैं, है ना। वो वो व्हीकल से गिर सकते हैं या कभी डूब सकते हैं। अभी आप ये तस्वीर में देख रहे हैं कि बच्चा सीढ़ी से नीचे आ रहा था, चूँकि उसके हाथ में टैब थी तो वो ज़ाहिर है उसकी नज़र टैब पे थी, सीढ़ी पे पाँव रखा नहीं रखा गया और वो मुंह के बल ज़मीन पे गिर गया। तो आपको Risk Management मेजर्स लेना है और वो ये सारी सूरतों में हो सकते हैं, बर्न भी किसी वक्त हो सकता है, तो क्या करेंगे? So knowledge of children developmental skills is essential for protecting their safety. अगर मुझे पता है कि बच्चा दो साल का है या तीन साल का है, वो क्या कर सकता है क्या नहीं कर सकता, तो हम Risk Management मेजर्स ले सकते हैं। यानी हम उनको उन एक्टिविटीज़ में जाने ही नहीं देंगे जो उनकी उम्र से बड़ी हैं। ऐसे वाक़यात से पहले ही बचाव की कोशिश करेंगे ताकि वो इस तरह के किसी हादसे का शिकार हों ही नहीं। अब देखिए, अगर हम उनके कॉग्निटिव लेवल को अच्छे से जानते हैं तो हम उनको, जैसे दो साल का बच्चा है उसको मैं छुरी नहीं पकड़ने दूंगी, उसके हाथ में ब्लेड नहीं होना है, उसके हाथ में और तो और लोहे का रूलर भी नहीं होना है उसको। अभी यहाँ हम आगे देखेंगे आने वाले मॉड्यूल्स में कि फिर किस बच्चे को क्या चीज़ पकड़ानी है। जैसे जब छोटा एक साल का बच्चा होता है तो उसको हमने अनब्रेकेबल शीशा जो है वो पकड़ाना है, जो रबड़ का प्लास्टिक का बना हुआ होता है। फिर हमने उसको इतना बड़ा यानी बॉल देना है जो उसके मुंह में ना जा सके, अगर वो बॉल से खेलना चाहता है तो। फिर ये कि जो किताब है वो सफ़े की नहीं देनी, कपड़े की किताबें हैं वो छोटी छोटी हमने उसको पकड़ानी है। तो अगर आपको पता हो कि किस उम्र में बच्चे क्या कर सकते हैं, अपना कैसे नुकसान कर सकते हैं, तो हम पहले से चीज़ों को तय करके उनको वही चीज़ें देंगे जो उनको नुकसान से बचाएंगी। फिर हम कहते हैं कि understanding the differences in their cognitive, motor, social and emotional abilities at various stages helps adult to anticipate children's actions and take steps to avoid unintentional injury. हमें पता है कि वो क्या, मतलब छोटा बच्चा जब तीन साल का बच्चा चूल्हे के करीब जाता है तो इसका मतलब है कि वो कुछ ना कुछ ख़तरनाक करेगा। इतनी उम्र के बच्चे को चूल्हे के करीब जाने नहीं देना चाहिए। वो और कुछ नहीं तो वो बटन को घुमा देगा और वो गैस खारिज होना शुरू हो जाएगी। हो सकता है अचानक बड़ी आग लग जाए या वो किसी यूटेंसिल को अपने ऊपर गिरा लेगा, तो ये बड़ा एक ख़तरनाक फैक्टर है। फिर हम देखते हैं कि कैंची होती है आम तौर पे बच्चे उससे कटिंग करना सीज़र से पसंद करते हैं, लेकिन हम चार साल से कम बच्चे को सीज़र नहीं दे सकते। इसी तरह जैसे मैंने अर्ज़ किया कि हम शार्प और तो और शार्पनर जो है वो भी इतनी उम्र के बच्चे को देखे, एक दफ़ा तो वो पेंसिल डालेगा, अगली दफ़ा वो उंगली डाल के उसको शार्प करना शुरू कर दे तो उसकी उंगली ब्लेड से कट जाएगी। तो हम उसको ऐसा कुछ देंगे ही क्यों जिससे वो अपने आप को नुकसान पहुंचाए। फिर देखिए आपने जितने भी टॉयज़ हैं उन सारे टॉयज़ के ऊपर लिखा होता है कि ये कौन सी उम्र के लिए है। छोटे बच्चों के लिए चोकिंग हैज़र्ड्स होते हैं, थोड़े बड़े बच्चों के लिए वो लिखते हैं कि जी ये तीन से पाँच साल के बच्चे के लिए है। और फिर आपने भी उसको अच्छे से देखना है कि छोटा बच्चा छोटे ब्लॉक से नहीं खेलेगा और ऐसे ब्लॉक से नहीं खेलेगा जिसके एजेस जो हैं वो शार्प हैं। और फिर आप देखिए कि अगर घर में इस तरह की कोई सीढ़ियाँ, जैसे ख़ास तौर पे सीढ़ियों पे अगर मैट बिछा दिया जाए तो उसके जो एजेस हैं वो कम अज़ कम जो है वो थोड़ा सा बच सकते हैं, बच्चे उससे शार्प एजेस से जो चोट लगती है उससे बच सकते हैं। फिर ये कि कोशिश ये होनी चाहिए कि फ़र्श इस तरह का ना हो जिसके ऊपर बच्चे फिसल के गिर जाएं, तो हल्का फुल्का रग जो है वो उसको हेल्प आउट करता है गिरने से। फिर ये कि जैसे शेल्व्स हैं हमारी, जिनसे मैंने अभी अर्ज़ किया कि ऊपर से बच्चा गिर जाएगा तो नीचे मोटे कुशन या तकिए साइडों पे पड़े हों कि फ़र्ज़ करें अगर वो वहाँ से गिरता भी है तो उसको चोट ना लगे। तो हमने पहले से हिफाजती इकदामात रखने हैं। हमने किचन का दरवाज़ा बंद रखना है जब वहाँ पे कुछ कुक हो रहा हो, पका रहे हों, बच्चों को अंदर आने नहीं देना। और उसके अलावा अगर करनी है तो उसके साथ कोई मॉक एक्सरसाइजेज हो सकते हैं कि वो ऐसे ही जैसे प्रिटेंड प्ले में आप करते हो कि अच्छा ये आपका बर्तन है, ये आप पका रहे हैं, ताकि वो किचन में ना जाए और उसको वहीं पे वो चीज़ें मिल जाएं जिनके साथ वो अपनी एक्टिविटीज़ जो है वो कर ले। तो Risk Management में सबसे बड़ी बात यह है कि एक तो आपके पास आ, उनके इलाज के लिए छोटा सा इमरजेंसी बॉक्स आपके पास होना चाहिए जिसको हम फर्स्ट एड बॉक्स कहते हैं। और दूसरा ये है कि आपने पहली कोशिश तो ये करनी है कि ऐसे हालात ही पैदा ना हों कि बच्चे को चोट लगे। तो जितनी उम्र का बच्चा है उसके हिसाब से आपने घर में या बाहर, घर से बाहर चीज़ों को मैनेज करना है। कुछ एक्टिविटीज़ के लिए हम बच्चों को इजाज़त दे देते हैं कि अच्छा तुम कर लो, जैसे लकड़ी की सीढ़ी है, सीढ़ी पे बच्चे को हम कहते हैं आप चढ़ सकते हैं, बच्चा चढ़ गया लेकिन कहीं उसका पाँव फिसल गया और वो गिर गया, या वहाँ कील उखड़ी हुई थी उससे उसके कपड़े अटक गए और फिर भी वो गिर गया। तो उससे पहले कि आप उसको किसी एक्टिविटी की इजाज़त दें, उसको पहले से खुद इमेजिन कर लें कि कहाँ पे उसको नुकसान पहुँच सकता है।